Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल के बारे में। तो पहले हम लोग नेचुरल गैस यहाँ पे देख लेते हैं, फिर आते हैं क्रूड ऑयल की तरफ। दोनों ही जगह हम लोग देखेंगे किन लेवल्स पे बाइंग और किन लेवल्स पे हम लोग को यहाँ पे सेलिंग करनी चाहिए। बट उससे पहले एक बार को हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे मार्केट में फ्राइडे को क्या हुआ था। फ्राइडे के दिन आपको याद होगा मार्केट यहाँ पे एक गैप अप खुली थी। गैप अप खुलने के बाद यहाँ पे कंसोलिडेट कर रही थी और छोटा सा देखा जाए तो एक मार्केट यहाँ पे ट्रेंड भी बनाई थी। बट यूजुअली आप लोग नोटिस करना, जब मार्केट नेचुरल गैस में यहाँ पे गैप अप खुलती है तो कभी ना कभी देखना, आप लोग नोटिस जरूर करना या बैक टेस्ट करना कि एक बार को यहाँ पे पुल बैक लेके नीचे जरूर आती है। तो यूजुअली ये वाला मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिलता है, उसके बाद ही अपसाइड यहाँ पे किसी भी तरह का मिलता है। तो वो एक चीज़ यहाँ पे प्रिपेयर था, लेकिन फिर भी यहाँ पे इन वाले लेवल वाले breakout पे एक बार पोजीशन हमने बनाई थी और स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हुआ था। उसके बाद अगर देखा जाए तो टॉप पे यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो ये यहाँ पे बार बार सपोर्ट ले रहा था और इस लेवल पे ब्रेक होते ही आप लोग ट्रेड में एक एंटर कर सकते थे। अगर यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे आप एंटर नहीं कर पाए थे तो फिर अगर देखा जाए इन वाले लेवल्स पे आपको एक एंट्री का मौका मिला था, बट थोड़ा सा यहाँ पे भी ध्यान से देखो तो स्टॉप लॉस यहाँ पे नहीं मिल पाता आपको। स्टॉप लॉस लेते इस वाले कैंडल के ऊपर लेते तो वो कोई प्रोमिनेंट स्टॉप लॉस बनता नहीं, क्योंकि यहाँ पे पुल बैक मार्केट ने लिया नहीं। बेसिकली आपको चाहिए क्या कि मार्केट अगर डाउन साइड जा रही है तो एक बार को थोड़ा सा पुल बैक लेके नीचे आए, फिर यहाँ पे आप लोग स्टॉप लॉस लगा लो तो वो आपके लिए बेटर सिनेरियो क्रिएट करता है। और अगर नहीं हो रहा है तो उसमें आप लोग या तो पोजीशन साइजिंग छोटी रख सकते हो, या तो उस कैंडल के breakout के पहले आप breakout के ऊपर लगा सकते हो अपना स्टॉप लॉस, breakout या ब्रेकडाउन, या तो अगर नहीं चाह रहे हो, अगर आपको रिस्क नहीं लेना है अननेसेसरी, तो यहाँ पे ट्रेड ना लेने में भी भलाई है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो डाउन साइड मोमेंटम एक ठीक ठाक जरूर आया था, बट हमेशा ये वाले मूव्स थोड़े से रिस्की होते हैं जहाँ पे स्टॉप लॉस आपको प्रॉपर नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक बार आपको दो बार सोचना पड़ता है ट्रेड में एंटर करने से पहले। और अगर यहाँ पे मतलब स्टॉप लॉस हिट होता है तो यूजुअली अगर आप लोग बड़ा स्टॉप लॉस ले रहे हो तो लॉस भी फिर बड़ा हो सकता है, सिर्फ प्रॉफिट नहीं आपको लॉस भी देखना होता है कितना एक ट्रेड में जा सकता है, तभी आपकी एक इम्प्रॉपर ट्रेड बनेगी। अब यहाँ पे आज के दिन पे अगर देखा जाए तो हमारे पास ये वाले लेवल्स के एक यहाँ पे रेजिस्टेंस है, मार्केट इसको अगर ब्रेक करती है तो सबसे पहले तो अगर देखा जाए तो यहाँ पे 147.70 का एक हम लोग छोटा सा टारगेट लेंगे यहाँ पे। अब इसको टारगेट तभी हम लोग मानेंगे जब यहाँ पे हम लोग को एटलीस्ट वन टू टू का यहाँ पे टारगेट मिले। अब यहाँ पे अगर देखा जाए इन वाले लेवल्स पे स्टॉप लॉस अगर लग रहा है हम लोग का और उसके बाद अगर ये टारगेट लेने की बात की तो वो तो कोई ट्रेड बनेगी नहीं हमारी, ये वन इस टू वन की ट्रेड नहीं मानी जाएगी। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, बस इसको एज अ ट्रीट करेंगे हम लोग एज अ रेजिस्टेंस। फिर आप मार्केट में थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा आपको। यहाँ पे अगर यहाँ पे देखना कि अगर रेजिस्टेंस ले रही है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उठा के अपने एंट्री पे स्टॉप लॉस डाल देना है। और अगर फिर स्टॉप लॉस लग जा रहा है तो थोड़ा सा यहाँ पे एक बार को वेट करना पड़ेगा हम लोग को कि यहाँ पे अल्टीमेटली हम लोग को एंट्री पॉइंट फिर से हम लोग री इंटर तभी कर पाएंगे जब 147.70 वाले लेवल्स यहाँ पे ब्रेक करेंगे। अब यहाँ पे अगर देखा जाए फिर हम लोग यहाँ पे प्रॉपर एक टारगेट की बात की जाए तो एक इंप्रूव्ड टारगेट हम लोग को यहाँ पे इन वाले लेवल्स का नजर आ सकता है 150 वाले लेवल्स का। अगर यहाँ पे 147.70 से रेजिस्टेंस लेती है और स्टॉप लॉस नहीं हिट होता है तो हम लोग के लिए अच्छा रहेगा, लंबा एक हम लोग को टारगेट मिलेगा और एक ही टारगेट पर हम लोग चेस कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग को सेकंड टारगेट चेस करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। बट इन केस यहाँ पे मार लेते हैं कि एक बार को रेजिस्टेंस ले लिया, फिर स्टॉप लॉस हिट हो गया, फिर हम लोग को री इंटर करना वन फोर्टी सेवन पॉइंट सेवन जीरो पे, तब हम लोग उस केस में फिर सेकंड टारगेट भी चेस कर सकते हैं, क्योंकि अगर देखा जाए तो फिर तो मतलब मार्केट अल्टीमेटली मोमेंटम इन वाले लेवल्स के ऊपर ही स्टार्ट किया और यहाँ पे रीटेस्टिंग भी हो चुकी है प्रॉपर, तो फिर उसमें परेशान होने की कोई दिक्कत या कोई बात नहीं है। उसके बाद हम लोग टारगेट ले सकते हैं एक्सटेंडेड 152.70 का। डाउन साइड की अगर बात की जाए तो डाउन साइड के लिए थोड़ा सा वेट करके हम कहेंगे कि यहाँ पे 143.60 के नीचे ट्रेड ली जा सकती है। टारगेट्स की बात की जाए तो यहाँ पे हम लोग एक मतलब अच्छा टारगेट यहाँ पे अगर देखो तो 139.90 या ऑलमोस्ट 140 वाले लेवल्स कह सकते हो, यहाँ पे आप लोग टारगेट ले सकते हो। फिर उसके बाद सेकंड टारगेट 137.60 का आप लोग यहाँ पे रख सकते हो। क्रूड ऑयल की बात की जाए तो क्रूड ऑयल में अगर देखा जाए तो क्रूड ऑयल में अगर आप लोग देखोगे तो मोमेंटम अपसाइड का देखने के लिए मिला था, उसके बाद डाउन साइड पे यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा था, तो कोई खास यहाँ पे मोमेंटम नहीं मिला। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक ट्रेंड अगर यहाँ पे देखोगे तो ड्रॉ किया था आपके लिए, ये यहाँ पे ऑलमोस्ट ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है यहाँ पे। अब देखो अगर इसको ब्रेक नहीं कर पाता है, यहाँ से रिजेक्शन ले लेती है क्रूड ऑयल, तो हम लोग को यहाँ पे डाउन साइड मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। अदरवाइज यहाँ पे फिर हम लोग को कंटिन्यूएशन में अपसाइड जाते भी मार्केट नजर आ सकती है। तो ये एक थोड़ा सा मेक और ब्रेक जोन है यहाँ पे क्रूड ऑयल के लिए, तो आज थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर डाउन साइड में मार्केट टूटती है तो उसमें भी हम लोग को बड़े ट्रेड्स देखने के लिए भी फिलहाल यहाँ पे मिल सकते हैं। फ्रंट ड्राइंग्स लेकिन एक बार को हम लोग हटा देते हैं, बस यहाँ पे ये चैनल छोड़ देते हैं पैरेलल वाला, और 30 मिनट टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे अगर देखो चेस कर रही है मार्केट यहाँ पे काफ़ी समय से, यहाँ पे देखा जाए तो एक पैरेलल चैनल में यहाँ पे ये दो आउटलायर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन मोस्टली अगर देखा जाए तो यहाँ से मार्केट कई बार सपोर्ट लेते आपको नजर आएगी। और यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक दो बार फेक आउट्स भी देने की यहाँ पे कोशिश की है मार्केट ने, तो स्टॉप लॉस हम लोग को थोड़ा सा स्ट्रिक्ट लगाना पड़ेगा यहाँ पे और थोड़ा सा मार्केट के अंदर ध्यान भी देना पड़ेगा। अब यहाँ पे 15 मिनट टाइम फ्रेम पे दोबारा आते हैं। तो देखो सबसे पहले चीज़ यहाँ पे अगर आप लोग कुछ नोटिस करोगे तो यहाँ पे थोड़ी सी वॉलेटिलिटी बनते नजर आ रही है। अब वॉलेटाइल मार्केट कभी भी बहुत अच्छी नहीं मानी जाती है। वॉलेटिलिटी मतलब इन द सेंस कि यहाँ पे देखो जैसे टॉप पे वॉलेटिलिटी क्रिएट की मार्केट ने, उसके बाद यहाँ पे डाउनफॉल देखने के लिए मिल गया हम लोग को। तो सेम की सिचुएशन यहाँ पे भी बन सकती है अगर यहाँ पे वॉलेटाइल मार्केट होती है और यहाँ पे होल्ड नहीं कर पाता अपना लेवल क्रूड ऑयल, तो फिर हम लोग को यहाँ से गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। डाउन साइड हम लोग यहाँ पे 6762 के नीचे या थोड़ा सा इसको नीचे किया जाए यहाँ पे 6757 के नीचे जा सकते हैं। डाउन साइड की ट्रेड्स हम लोग को मिल सकती हैं। पहला टारगेट फिर हम लोग का 6711 होगा और फिर डाउन साइड पे सेकंड टारगेट 6676 होगा सेकंड टारगेट हमारा। तो ये डाउन साइड के दो हमारे यहाँ पे टारगेट हो सकते हैं। अब अप साइड के लिए यहाँ पे एक प्रॉपर कंसोलिडेशन के बाद अगर यहाँ पे 6799 को अगर ब्रेक कर लेता है तो हम लोग को यहाँ पे अप साइड की टारगेट्स देखने के लिए मिल सकती हैं। ऑल्दो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना कि फेक आउट्स उसके बाद भी हो सकते हैं, तो थोड़ा सा हम कहेंगे कि आज के दिन पे इनिशियली आप लोग ट्रेड ले रहे हो तो देखो अगर यहाँ से ब्रेक होता है तो लंबा टारगेट आपको देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन फिर भी एक बार को हम कहेंगे कि थोड़ा सा कैपिटल सेफ साइड पर रखने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे कम अपना इंडल्ज करना कैपिटल, मतलब थोड़ा सा कम क्वांटिटी में रखना, तो हम कहेंगे कि ज़्यादा बेटर हो सकता है वो आपके कैपिटल के लिए रहे वो।
अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो ऊपर साइड पे एक स्विंग यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है जो कि आपका 6846 है, तो ये हमारे लिए टारगेट बन सकता है। और थोड़ा सा जूम इन अगर किया जाए प्रॉपर टारगेट्स के लिए तो सेकंड टारगेट फिर हम लोग को यहाँ पे 6933 का देखने के लिए मिल सकता है। उससे पहले अगर देखा जाए तो बीच में ये वाले लेवल से आवरली टाइम फ्रेम है, तो एक बार हम लोग यहाँ पे इसको भी मार्क कर लेते हैं, क्या पता मतलब 15 मिनट टाइम फ्रेम पे टारगेट थोड़ा सा बड़ा लगने लगे। अब यहाँ पे आ जाते हैं, तीन टारगेट्स यहाँ पे अभी हम लोग मार्क किए। अभी के लिए देखो दो ही टारगेट चेस करेंगे हम लोग, अगर थर्ड टारगेट मिल जाता तो अच्छी बात है, लेकिन अभी के लिए दो ही टारगेट हम लोग चेस करेंगे। इनफैक्ट पहला टारगेट भी थोड़ा सा ठीक ठाक डिसेंट एक हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। तो अभी नेक्स्ट टारगेट जो होंगे आपको यहाँ पे 6846 और 6893 के देखने के लिए मिलेंगे। बट वो आप लोग थोड़ा सा ध्यान देना कि यहाँ पे मार्केट पहले थोड़ा सा कंसोलिडेट कर ले, थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर ले, उसके बाद यहाँ पे अगर breakout देती है तो वो हम लोग के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा और ज़्यादा हेल्दी रहेगा हम लोग के लिए। तो अभी फिलहाल इसी के साथ चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाना। Okay bye.